Hello friends, welcome to Chhaya classes. आज इस वीडियो में करंट टॉपिक philistine और Israel के बीच चल रहे संघर्ष को मैप पे डिस्कस करेंगे। philistine और Israel अक्सर आप न्यूज़ में सुनते रहते हैं और दिमाग में क्वेश्चन उठता है कि आखिर इनके बीच में युद्ध क्यों होते हैं, philistine कहाँ है और Israel कहाँ है, इन दोनों के बीच युद्ध का क्या-क्या कारण है। तो चलिए आज इसे हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आना कंफर्म है, इसलिए ज़रूरी है कि आप अच्छे से समझ लें कि HAMAS कहाँ है, गाजा पट्टी क्या है, Golan heights कहाँ क्या है और कहाँ स्थित है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Israel और HAMAS के बीच चल रही हिंसा के बीच युद्ध की आशंका है। नेक्स्ट, HAMAS क्या है? इसका लोगो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि HAMAS का लोगो क्या है। HAMAS फिलिस्तीनी सुन्नी मुसलमानों की एक सशस्त्र संस्था है जो philistine राष्ट्रीय प्राधिकरण की मुख्य पार्टी है। HAMAS का गठन 1987 में मिस्र तथा philistine के मुसलमानों ने मिलकर किया था। मुख्यालय गाजा है, जिसका उद्देश्य क्षेत्र में इजरायली प्रशासन के स्थान पर इस्लामिक शासन की स्थापना करनी थी। इजराइल फिलिस्तीनी संघर्ष, यहाँ आप मैप पे देख सकते हैं। ब्लू वाला पार्ट देखिए मैप पे, ब्लू वाला पार्ट Israel है जो भूमध्य सागर मेडिटेरियन सी से लगा हुआ है। डार्क ग्रीन वाला philistine से संबंधित प्लेसेस हैं जिसमें गाजा पट्टी, west bank, Golan heights को आप देख सकते हैं। इन्हीं प्लेसेस को लेके समय-समय पर Israel और philistine के बीच मध्य युद्ध होता रहा है। तो अब आप इसे मैप पर देख लिए हैं। अब देखते हैं और इसे डिटेल में दोनों देशों के बीच विवाद में इनकी क्या-क्या कारण है। देखिए, west bank, west bank Israel और जॉर्डन के मध्य अवस्थित है। गाजा पट्टी, गाजा पट्टी Israel और मिस्र के मध्य स्थित है। Israel ने वर्ष 1967 में गाजा पट्टी का अधिग्रहण किया था। और नेक्स्ट देखिए, Golan heights. Golan heights एक सामरिक पठार है जिसे Israel ने वर्ष 1967 में युद्ध में सीरिया से छीन लिया था। और ज्ञात हो कि हाल ही में अमेरिका ने आधिकारिक तौर पर यरूशलेम और Golan heights को Israel का एक हिस्सा माना है।
तो आपने इसे मैप पे भी देख लिया और इनके रीजन्स को भी देख लिया, west bank, गाजा पट्टी, Golan heights, ठीक है। I hope कि ये करंट का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया हो और कुछ रह गया हो तो इसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे लिखकर बताएं। और नेक्स्ट वीडियो को पाने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे वीडियो को लाइक करें। Thank you so much.